हमारे चैनल में स्वागत है और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो देखिए यहाँ पे लाल बटन सब्सक्राइब का दबा दीजिए। हम अच्छे और बुरे स्टॉक्स दोनों के बारे में बताते हैं कि बुरे स्टॉक से आप दूर रहें जिससे आपको कोई हानि ना हो, और अच्छे स्टॉक्स आपको अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए जिससे आपको अच्छा रिटर्न मिल सके। तो आगे जो बढ़ते हैं हम इसका जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका नाम है IGL इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड। अब छोटी सी हम बात बताना चाहेंगे कि इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड करती क्या है। ये जो गैसें हैं PNG and CNG, piped natural gas जो कुकिंग की गैस है, घर घर जो पहुंचाई जा रही है, बिल्डिंग में पहुंचाई जा रही है, जो दिल्ली के मेट्रो सिटीज़ में नोएडा, दिल्ली, गाज़ियाबाद, इन सब में अपना ये गैस का जो पाइपलाइन है उसको एक्सपैंड कर रही है। तो आने वाला जो समय है मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा निर्भरता होगी, जो सिलेंडर्स भी अभी घर घर जा रहे हैं तो उसकी जगह पाइप्स के माध्यम से ही घर में गैस पहुंचेगी और बहुत जगह पहुँच भी चुकी है। तो जब ये जो अभी अभी इसका करंट मार्केट कैप है वो आने वाले समय में बढ़ेगा, क्योंकि अभी इसकी बहुत ही डिमांड होने वाली है और ये जिस हिसाब से इसका विस्तार हो रहा है। अब दूसरा जो इसका सीएनजी है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, जो bike, car, <coughs> sorry four wheelers में या बसेस में, इन सब में इस्तेमाल होने वाले सीएनजी, आपको तो ये बखूबी पता है कि मेट्रो सिटीज़ में पॉल्यूशन की वजह से थोड़ा सीएनजी को ज़्यादा वरीयता दी जा रही है और डीजल या फिर इनकी गाड़ियाँ हटाई जा रही हैं। तो आने वाले समय में ऑब्वियसली ये गै, ये गैस का जो स्टॉक भागने वाला है बहुत स्पीड में, जिस हिसाब से गाड़ियाँ भागेंगी उससे स्पीड में ये गैस के स्टॉक भागेंगे। तो चलिए बात करते हैं इसकी बैलेंस शीट और क्वालिटी वगैरह की। देखिए गुड क्वालिटी कंपनी है, सेल्स ग्रोथ है 7.30 की, ईबीआईटी ग्रोथ है 12.54 की और नेट डेट इक्विटी है नेगेटिव में और गिरवी शेयर एक भी नहीं है अभी तक। आ, यहाँ पे वेरी एक्सपेंसिव वैल्यूएशन दिखा रहा है, बट देखिए वैल्यूएशन क्या होता है, अगर हम मान लीजिए ये जो इन्फॉर्मेशन है, जो जानकारी हमें यहाँ से मिलती है, तो हम कुछ जानकारियाँ अपने हिसाब से देखते हैं कि इसकी बैलेंस शीट क्या है, किस क्वालिटी कंपनी है। लेकिन अगर ये अपने हिसाब से वेबसाइट बताएंगी कि ये एक्सपेंसिव है इसको मत लीजिए या फिर ये बहुत अट्रैक्टिव इसको लीजिए, हमें अपना भी सेंस इस्तेमाल करना चाहिए, कोई इनका अल्टीमेट डिसीज़न नहीं है, है ना। तो ये एक डेटा है जो दिखाया जा रहा है, बाकी हमें देखना होता है कि कैसे किस स्टॉक को लेना चाहिए अपने हिसाब से, अपने कैलकुलेशन से, आगे आने वाले स्टॉक का भविष्य देख के। ये तो वर्तमान स्थिति दिखा रहे हैं। तो देखिए आर ओ सी ई है 49.39 की और आर ओ ई है रिटर्न ऑन इक्विटी 19.85% की। फाइनेंशियल ट्रेंड पॉजिटिव है, स्कोर है 16 का। और देखिए रिटर्न है यहाँ पे 10 सालों में इसने 1333% का रिटर्न दिया है, 5 सालों में 400 परसेंट का ज़बरदस्त है, और 4 सालों में दो सौ अड़सठ परसेंट का रिटर्न है और 3 सालों में 174% का, 2 साल में 50% का, 1 साल में 7.11% का, ईयर टिल डेट करीब 13.5% का और 6 महीने में 14% का ज़बरदस्त है। 3 महीने में भी देखिए 14%।
और वन मंथ में पाँच परसेंट, वन वीक में चार परसेंट और वन डे में आज जो है zero point two zero percent negative में दिखा रहा, बाकी सारा पॉजिटिव है। तो बहुत ही अच्छा अभी इसने रिटर्न दिए हैं पिछले दस सालों से। और ये देखिए यहाँ पे जो है सितंबर 18 से दिसंबर जो क्वार्टर के रिजल्ट्स आए हैं, नेट सेल्स में इसको सवा छः परसेंट की अपसाइड है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी इसको तीन थ्री पॉइंट टू ज़ीरो की अपसाइड है। नेट प्रॉफिट में इसको five point seven two percent की अपसाइड है और मार्जिन भी मेंटेन है, बहुत माइनर सा यहाँ पे जो है नेगेटिव में दिखा रहा है ज़ीरो पॉइंट फाइव फोर परसेंट की। देखिए शेयर होल्डिंग में इन प्रमोटर्स के पास है 45 परसेंट की है और जो सितंबर क्वार्टर में थी एज इट इज़ मेंटेन किया हुआ है। गिरवी तो शेयर एक भी नहीं, हम पहले देख चुके हैं। म्यूचुअल फंड्स की 28 स्कीम्स ने इसमें पैसे लगा रखे हैं और एफ I eyes दो सौ चवालीस हैं इसमें, 19.93 परसेंट की ज़बरदस्त होल्डिंग है इनकी। विद जो हाईएस्ट प्रमोटर गेल इंडिया और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर है हम और आपकी भरोसेमंद insurance company life insurance corporation of India. और इंडिविजुअल हम खुदरा ग्राहक हैं छः परसेंट के करीब। अब यहाँ देखिए इक्कीस हज़ार दो सौ अस्सी करोड़ की मार्केट कैप है, लार्ज कैप कंपनी है और डिविडेंड पेइंग कंपनी है। सितंबर अठारह में दिया था दो रुपये पर शेयर का, ज़बरदस्त इसका जो डिविडेंड है अच्छा है। इंद्रप्रस्थ इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड सेकंड दूसरी पोजीशन अपनी इंडस्ट्री में, गैस ट्रांसमिशन एंड मार्केटिंग 1998 से ये काम कर रही है। ये हम इसका ईपीएस देख लेते हैं। देखिए ईपीएस यहाँ पे दिखाया है, अर्निंग पर शेयर है आपके एक शेयर पे जो है इसको छः रुपये चौवन पैसे की कमाई है और पी है यहाँ पे forty six point five seven की। तो दोस्तों अभी जो हमने देखा इसके और आज का हमने भाव नहीं बताया आपको। देखिए मार्च 25 से 2019 ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट हो रहे हैं। बीएसई पे इसका तीन सौ चार रुपये भाव है और इसका 52 वीक हाई था तीन सौ बीस रुपये और लो बनाया था 215 के। तो 52 वीक जो हाई है अपने हाई के काफ़ी करीब है ये, क्योंकि अब ये कंपनी ही ऐसी है कि बहुत ज़्यादा टूटी भी नहीं थी और बहुत ज़्यादा अभी अपने हाई पे टच करने वाली है। तो मैं इस पर बहुत ही अच्छा इसमें भविष्य देखता हूँ कि आने वाले समय में जो मार्केट कैप है इसका, अब ये दिखाते हैं हम आपको इक्कीस हज़ार करोड़, यही हो सकता है कि दो लाख करोड़ हो जाए, क्योंकि इसकी आने वाले भविष्य में बहुत डिमांड होने वाली है। ये अपना जिस हिसाब से विस्तार कर रही है इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपको ज़रूर ये वीडियो पसंद आया होगा और मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि आप कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर आप मशवरा कर लें। हमारा मकसद है सिर्फ आपको एक इन्फॉर्मेशन देना, एक एजुकेशनल जानकारी देना। Thanks for watching the video.